तो जब भी आपको कोई मिलता है ना, जैसे कि शिकार मिलता है ना, तो उसको छोड़ना नहीं है।
सो हेलो Viraj, कैसे हो आप?
Hello bro,
पहले फर्स्ट ऑफ ऑल सो मैं भी बढ़िया हूँ विराज।
मैं बढ़िया हूँ ब्रो, आप कैसे हो?
तो मैं आपको कुछ क्वेश्चंस पूछना चाहूँगा जो बिगिनर ट्रेडर्स है या जो एंथुजियास्ट ट्रेडर्स है और जो प्रोफेशनल्स भी है लेकिन प्रॉफिट्स नहीं कर पा रहे, और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके ऐसे बहुत साइकोलॉजिकल पॉइंट्स है जो उनके माइंड में लेकिन वो कभी क्लियर नहीं होते, या कोई जो मार्केट है उसमें कोई क्लियर नहीं करता। तो आपके जैसे आपके सब्सक्राइबर्स है, आपकी यूट्यूब फैमिली है, आपको बहुत पसंद करते हैं because of your psychological videos, because your thought process, ठीक है। ट्रेडिंग को लेके एक अलग नज़रिया आपने लोगों को दिखाया, और सबसे हाईलाइटेड पॉइंट जो हमने देखा है वो है ट्रैप ट्रेडिंग, राइट। तो मुझे अगर न्यू ऑडियंस है तो उन्हें आप ट्रैप ट्रेडिंग कैसे एक्सप्लेन करोगे या ट्रैप ट्रेडिंग कैसे समझाओगे कि क्या होता है?
देखिए, ट्रैप ट्रेडिंग मैं उनको समझाने से अच्छा उनको मार्केट ऑलरेडी वो समझा रहा है। डेली वो लोगों ने अभी तक हर चैनल पे चले गए होंगे, हर किसी की साइकोलॉजी देख लिए होंगे, हर किसी के लाइव ट्रेड देख लिए होंगे, हर किसी के कोर्सेज ले लिए होंगे, ठीक है। तो वो लोग वो सारी चीज़ें ऑलरेडी सीख चुके हैं, जैसे कि ब्रेकआउट्स, चार्ट पैटर्न्स, इंडिकेटर्स, ये सारी चीज़ें ऑलरेडी वो लोग सीख चुके हैं, मुझे उनको एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं। उन चीज़ों के बेसिस पे वो लोग ऑलरेडी ट्रेड भी ले चुके हैं, है ना। तो उनको मार्केट ने बता दिया है कि जहाँ पे वो लोग एंट्री कर रहे हैं वहीं से ही मार्केट रिवर्स क्यों हो रहा है। ये मेरा आप लोगों से क्वेश्चन है, आप लोग कमेंट करके बताइए, ठीक है। अगर आपके साथ ऐसा होता है तो आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताना कि होता है, ठीक है। आप लोग एंट्री लेते हो ब्रेकआउट पे, अच्छी कैंडल क्लोज भी देख लेते हो आप लोग, आप लोगों को इंडिकेटर्स भी कंफर्मेशन दे देता है, आप लोगों को चार्ट पैटर्न्स भी कंफर्मेशन दे देते हैं। सारे कंफर्मेशन को देखने के बाद आप लोग एक परफेक्ट एंट्री जैसे ही लेते हो, मार्केट नीचे जाता है, या तो आपका एस एल हिट करके पूरा रिवर्स हो जाता है, या तो आपका एस एल हिट करके पूरी तरह से वापस से ऊपर आ जाता है, यानी कि एस एल हिट करके फिर से आपके डायरेक्शन में जाता है। तो ऐसा क्यों होता है, राइट? तो ये उनको मार्केट से पूछना चाहिए कि क्यों ऐसा हो रहा है। तो अगर ऐसा बार-बार हो रहा है तो उनको अपनी जो प्रोसेस है थोड़ा सा चेंज करना चाहिए, उनको मार्केट में ऑब्जर्व करना चाहिए कि क्यों ऐसा हो रहा है, मार्केट कहाँ से रिवर्स हो रहा है, क्या ये बार-बार हो रहा है, क्या जो प्रोबेबिलिटी है उनकी, यानी कि अगर वो लोग ब्रेकआउट लेते हैं 10 बार अगर ब्रेकआउट फेल हो रहा है, फॉर एग्जांपल 10 में से 6-7 बार अगर ब्रेकआउट फेल हो रहा है, तो क्या ये सिस्टम नहीं हो सकता क्या? क्योंकि मैं हमेशा पहले से बोलता हूँ कि fake breakout is not a problem. लोग पूछते हैं कि हम इससे कैसे बचे। जब मैं कोई वीडियो बनाता हूँ कि, अ, ब्रेकआउट काम नहीं करता ऐसा, तो लोग कमेंट करते हैं कि अच्छा ये सब तो ठीक है, लेकिन हम इससे बचे कैसे? तो इससे बचना नहीं है, ये खुद एक सोल्यूशन है। आप उसको ट्रेड करने के लिए कोई सिस्टम नहीं बना सकते क्या? ये मेरा मतलब क्वेश्चन है। थोड़ा सा ऑब्जर्वेशन करोगे तो सबको ये चीज़ें पता चल जाएगी।
ओके, तो एक और क्वेश्चन मेरा ये है कि या तो मार्केट ऊपर जाता है या तो नीचे जाता है, लेकिन स्टैट्स ये बोलते हैं कि 95% Traders Loose Money. तो अगर मार्केट ऊपर जाता है या नीचे जाता है तो प्रोबेबिलिटी 50-50 चाहिए, या तो बायर की या तो सेलर की, but in the end 95% people lose करते हैं। तो इसका रीज़न क्या है? तो आप मतलब इतने सालों से मार्केट लोग ट्रेड कर रहे हैं, या अगर कोई किसी का एक्सपीरियंस 30-40 साल भी है फिर भी वो लॉसेस करता है, फिर भी उसका जो विन रेट है वो 6 आउट ऑफ 10 होता है। तो इसका रीज़न क्या है कि आप कितना भी एक्सपीरियंस मार्केट से ले लो तो भी आप, उतना आपका विन रेट कोई 100% पॉसिबल नहीं है, या फिर 95% Beginners लूज करते हैं। और अगर मैंने स्टैट्स देखे तो उसमें ये बताया गया है कि मार्केट में जो भी पार्टिसिपेट करता है तो 95% पीपल फर्स्ट टू इयर्स में गिव अप कर देते हैं या निकल जाते हैं मार्केट से। सो ये ओवरऑल सब चीज़ों का आपको क्या लगता है कि क्या रीज़न हो सकता है?
अब देखिए मैं आपको एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूँ जो सबने एक बार एक ना एक बार फेस किया होगा, ठीक है। अपना अगर रिमोट है टीवी का, अगर यहाँ से नहीं चल रहा है तो मैं क्या करूँगा, डायरेक्शन चेंज कर दूंगा, यहाँ से ट्राई करूँगा, यहाँ से ट्राई करूँगा, थोड़ा नज़दीक से ट्राई करूँगा। तो यहाँ पे मिस्टेक जो लोग करें, यहाँ से उनकी जो स्ट्रैटेजी है जो उन्होंने सीखा है वो नहीं चल रही है, फिर भी वो लोग क्या करें, उसी को बार बार रिपीट करें। तो एक कोई भी स्ट्रैटेजी सेटअप किसी का भी ना एक चांसेस होता है, एक प्रोबेबिलिटी होता है। अगर वो बार बार नहीं काम करी, जब काम कर रही है तो कम काम करिए, तो प्रोबेबिलिटी ध्यान में आती है। कैसे ध्यान में आएगी, जर्नल अगर लिखोगे तो जर्नल से पता चल जाएगा कौन से ट्रेड चल रहे हैं कौन से नहीं चल रहे। जो ट्रेड चल रहे उसमें क्या कॉमन है देखना है, जो ट्रेड नहीं चल रहे उसमें क्या कॉमन है देखना है, जो ट्रेड नहीं चल रहे उसमें जो भी कॉमन है उसमें से उसको एलिमिनेट कर देना है। जैसे कि अगर उनके ब्रेकआउट लेने पे ज़्यादा ट्रेड फेल हो रहे हैं फॉर एग्जाम्पल, तो उसको उसको एलिमिनेट करना पड़ेगा, उनको कोई और स्ट्रैटेजी फॉलो करनी पड़ेगी, जैसे कि ट्रैप ट्रेडिंग बोल सकते हो या कोई भी और स्ट्रैटेजी फॉलो कर सकते हो, राइट राइट। तो इस तरह के जो चीज़ें हैं, जो 95% आपका जो क्वेश्चन था कि क्यों लूज़ करें, रीज़न ये है कि वो सारे लोग सेम चीज़ें फॉलो कर रहे हैं, ठीक है। और मार्केट में जीरो सम गेम है, one buyer equal to one seller होता है। 95% लोग एक साथ बाय करेंगे तो काम नहीं करेगा, ठीक है। आपने सुना होगा कि हमेशा आपको बोला जाता है कि पेनी स्टॉक्स में हैवी क्वांटिटी मत लो, प्रॉफिट कर भी लेते हो तो एग्जिट नहीं कर पाओगे। क्यों नहीं कर पाओगे? क्योंकि अगर बायर या सेलर अवेलेबल ही नहीं होंगे ट्रांजैक्शन कंप्लीट करने के लिए तो आपका हो, हो पाएगा क्या? नहीं हो पाएगा। तो उसी तरह से सभी लोग एक साथ अगर बाय करेंगे तो प्रोबेबिलिटी बिल्कुल भी नहीं है कि मार्केट वहाँ से ऊपर जाएगा। सभी लोग एक साथ अगर सेल करेंगे तो भी मार्केट नीचे जाएगा, ऐसी भी प्रोबेबिलिटी नहीं है, राइट।
उसमें कोई उसमें कोई सेलर नहीं होगा, राइट।
तो ट्रांजैक्शन ही कंप्लीट नहीं होगा,
और एक और क्वेश्चन है विराज, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि लोग टेक्निकल्स पे बहुत भरोसा रखते हैं। लाइक उन्हें लगता है, देखो मुझे जो लगता है टेक्निकल सीखना बहुत आसान है, लाइक विद इन अ मंथ आप पूरा टेक्निकल समझ जाते हो। सो, लोगों को लगता है कि if they know technicals they know trading, but the fact बोला जाता है कि मार्केट में psychology is eighty percent and technicals are just twenty percent. तो ऐसा क्यों बोला जाता है?
राइट। देखिए अभी मैं मतलब जब मेरे स्टूडेंट्स होते हैं, वर्कशॉप्स होते हैं, तो मैं उनमें सबसे पहला क्वेश्चन मैं उनको सबसे पहला मेरा ये हो, क्वेश्चन होता है कि कितने लोगों ने चार्ट पैटर्न्स, ये जो ऑलरेडी जो इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है, इसको कितने टाइम में सीखा था। मैं ऐसे सर्वे करता रहता हूँ, तो सब लोग बोलते हैं एक महीने में सीख लिया, दो महीने में सीख लिया, एक हफ्ते में सीख लिया, दो हफ्ते में, क्योंकि चार्ट पैटर्न से लोग सीख लेते हैं, दीवारों पे लगा लेते हैं चार्ट पैटर्न्स। तो मैं उनसे नेक्स्ट क्वेश्चन ये करता हूँ कि क्या ट्रेडिंग इतनी ईजी है कि कोई भी आएगा चार्ट पैटर्न्स सीख लेगा और वो ट्रेडर बन जाएगा? ऐसा अगर होता तो हर कोई ट्रेडर बन चुका होता। तो साइकोलॉजी का कुछ ना कुछ रोल है। अब क्या रोल है, उनको दो टाइप के साइकोलॉजी होती है, ठीक है। अगर वो लोग मार्केट में आए तो उनको टेक्निकल्स तो देखना ही है, लेकिन उनको देखना है कि जो अपोजिट साइड के प्लेयर्स है, जो बायर्स है, जो सेलर्स है, कौन कब प्रॉफिट में, जैसे कि मार्केट नीचे से लेके ऊपर तक 2000 पॉइंट ऑलरेडी रैली कर चुका है, तो कॉमन सेंस है कि नीचे से ऊपर तक किसी ना किसी ने बाय कर लिया होगा। किसी ना किसी ने का मतलब है कि जो बड़े प्लेयर्स होते हैं, बड़े प्लेयर्स कंटिन्यूस मार्केट को जब ऊपर लेके जाते हैं तो कभी ना कभी प्रॉफिट तो बुक करेंगे। प्रॉफिट अगर बुक करेंगे तो मार्केट रिट्रेस होगा। ये होगी कॉमन लॉजिक। इस तरह के कॉमन लॉजिक्स को भी अगर वो लोग आ, मतलब ऑब्जर्व करते हैं, उसको थोड़ा सा ध्यान में रखते हैं, तो भी वो लोग ट्रैप होने से बच जाएंगे, लॉसेस से बच जाएंगे एटलीस्ट। और अगर लॉसेस से बच रहे हैं, ब्रेक इवन के आसपास है, तो प्रॉफिट होल्ड करने में या फिर प्रॉफिटेबल बनने में उनको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो जितने भी लोग ब्रेक इवन के आसपास हैं उनको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जो ब्रेक इवन के आसपास है उसको बस थोड़ा सा प्रॉफिट में जाना है प्रॉफिटेबल बनने के लिए। लेकिन जिन्होंने ऑलरेडी बड़ा लॉस कर दिया है उनको थोड़े से एक्स्ट्रा एफर्ट लेने, क्योंकि उनको पहले तो लॉस से ब्रेक इवन तक आना है, वो उनकी जर्नी है, क्योंकि साइकोलॉजिकल भी थोड़ा बहुत डैमेज हुआ होगा, और फिर वहाँ से उनको प्रॉफिटेबल जर्नी चालू करनी है, राइट। तो कहने का मतलब ये है कि आपको स्टार्टिंग में लॉसेस को कम रखो, बाद में प्रॉफिटेबल कैसे होना है, प्रॉफिट्स को होल्ड करके। एक ट्रेड अगर अपने को मिल चुका है, ठीक है, ट्रेड लेने से पहले तो अपने को पता नहीं ये चलेगा नहीं चलेगा, लेकिन अगर दिख रहा है ना चल रहा है ट्रेड, तो चलने दो उसको। और जब लूजिंग ट्रेड आता है तो कंजूसी से उसको कट कर दो। कंजूस आदमी ट्रेडिंग में कभी भी आगे जाएगा क्योंकि वो बड़ा लॉस ले ही नहीं पाएगा, वो कट कर देगा। तो ये एक आदत अच्छी है प्रॉफिटेबल बनने के लिए, बस होल्ड करना है। पैसा आ रहा है आने दो, जा रहा है जाने मत दो, simple।
Okay, so I like this point. और आपने बहुत अच्छी बातें बोली और मुझे साइकोलॉजिकली I hope सारे व्यूअर्स को भी पसंद आएगा।
राइट।
और जाते जाते सबके मन में एक क्वेश्चन भी आता है कि आ, क्या फॉर्मूला एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनने का, तो इसका आप क्या आंसर दोगे?
देखिए, ओवर द ईयर्स या फिर जो भी ऑलरेडी 3-4 साल से मिनिमम 5 साल तो होगा, बहुत सारे लोग व्यूअर्स हैं, तो उनको भी ये चीज़ बाद में समझ आएगी। स्ट्रैटेजी है, सबको पता है, बहुत सारी स्ट्रैटेजीज ऑलरेडी अवेलेबल है। यहाँ पे जो सीक्रेट वो सिंपल है कि lose less and win more. ये बाद में आपको लगता है, ठीक है, पहले तो आपको लगता है कि नहीं नहीं कोई ना कोई स्ट्रैटेजी होगी, कोई 100% स्ट्रैटेजी होगी, तो ऐसा नहीं है। ये स्ट्रैटेजी घूम लोगे आप, पूरी दुनिया घूम के आओगे ना, लास्ट में आपको यही पता चलेगा कि नहीं, थोड़ा सा मैं अगर उस दिन प्रॉफिटेबल ट्रेड को होल्ड किया होता तो मेरे सारे लॉसेस रिकवर हो गए होते। जो मुझे कल का ट्रेड था उसको मैं अगर होल्ड कर लिया होता तो मेरे अगले लॉसेस कवर हो चुके होते, राइट। तो जब भी आपको कोई मिलता है ना, जैसे कि शिकार मिलता है ना, तो उसको छोड़ना नहीं है। तो ट्रेड में आ चुके हो, प्रॉफिटेबल ट्रेड में चलने दो, ट्रेलिंग एसएल के साथ चलने दो, मैक्सिमाइज करो उसको, ठीक है। तो ट्रेलिंग के भी अलग अलग मेथड्स होते हैं, उसके ऊपर हम कभी और बात करेंगे।
Okay guys, thank you Viraj so much. I hope आपके सबके डाउट्स विराज ने क्लियर किए होंगे, और अगर आपको और कुछ क्वेश्चंस आते हैं तो हम ज़रूर आगे और क्यू एन एस करेंगे।
यस एंड गाइज, His channel's name is Traders Paradise India, इनको सब्सक्राइब करना। ये रोज़ लाइव मार्केट में लाइव करते हैं, ठीक है। मुझे बहुत लोग रिक्वेस्ट करते हैं कि सर लाइव आओ, लाइव मार्केट में लाइव आओ, तो मेरा काम ये कर देंगे आपको, ठीक है। हम दोनों मतलब चाइल्डहुड फ्रेंड्स हैं, हमारी जो साइकोलॉजी है, जो सोच है ट्रेडिंग को लेके, वो ऑलमोस्ट सिमिलर है। तो आप लोग उनका लाइव मार्केट में बिल्कुल चेक कर सकते हो कि क्या एनालिसिस कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो जो लोग मुझे बोलते हैं कि लाइव आया करो, तो आप इनके चैनल को विजिट कर सकते हो, आपको डिस्क्रिप्शन में उनका टैग मिल जाएगा, लिंक मिल जाएगी, तो आप लोग ज़रूर विजिट करना। लाइव मार्केट में आपकी क्वेरीज आप इनको पूछ सकते हो, ठीक है। तो that's it,
That's it guys, thank you from my side. This is Abhay Patil from Traders Paradise India and thank you so much Viraj. We'll see you in next video and subscribe करना भूलना मत।
thank you, बिल्कुल, thank you guys.
Okay, thank you.